देश के घोटालों में कांग्रेस सबसे आगे, कांग्रेस नेताओं के घोटालों का खुला राज। 508 करोड़ के घोटाले में फंसे भूपेश बघेल। नमस्कार, आप देख रहे हैं next9 news political byte. मैं हूं आपके साथ आकाश त्रिवेदी। दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम पावर ऑफ पॉलिटिक्स पर। दर्शकों, आज बात करेंगे कि आखिर आपके पास जितना पावर उतना ही पैसा, जितनी ज्यादा पॉलिटिक्स में पहचान उतनी ज्यादा ही कमाई। दर्शकों, आपको बता दें कि आज के समय पर देश के अंदर ऐसे भी नेता हैं, देश के अंदर ऐसे भी आप जो है राजनेता हैं और देश के अंदर ऐसे अधिकारी हैं जो थोड़ी सी पावर पाने के बाद आज करोड़ों कमा रहे हैं। दर्शकों, आपको बता दें कि जिस प्रकार से देश के अंदर लगातार बेरोजगारी बढ़ रही है, देश के अंदर लगातार गरीबी बढ़ रही है और देश का इंफ्रास्ट्रक्चर गिरता हुआ नजर आ रहा है, इसके पीछे कहीं ना कहीं हमारे देश के राजनेता हैं और वो भ्रष्ट राजनेता हैं जो थोड़ी सी पॉलिटिक्स पाकर, थोड़ी सी पावर पाकर कितना ज़्यादा देश के अंदर दुरुपयोग कर रहे हैं। आपको बता दें कि देश के अंदर न सिर्फ कांग्रेस पार्टी बल्कि कई ऐसी पार्टियां हैं जो इस वक्त देश के अंदर सबसे ज़्यादा अपनी पावर का, अपनी सत्ता का दुरुपयोग कर रही है। बात करें अगर हम कांग्रेस पार्टी की, तो कांग्रेस पार्टी ने 6 पूर्ण बहुमत यानी कि करीब 30 साल तक देश में राज किया और वो कांग्रेस पार्टी ने इतना पैसा अपने अंदर भर लिया कि आज भी उनके पास रैलियां करने के लिए, जमावड़ा लगाने के लिए पैसों की कमी नहीं। आपको बता दें कि जिस तरीके से विधानसभा के चुनाव चल और इस विधानसभा के चुनाव के दौरान कांग्रेस पार्टी जमकर प्रचार प्रसार कर रही है। कांग्रेस पार्टी के पास इतने ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर है कि वो चुनाव में पीछे नहीं हट रहे। बात करें अगर हम भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी भी प्रचार कर रही है, वो अभी सत्ता में है। लेकिन आप एक बात सोचिए कि कांग्रेस पार्टी अभी सत्ता में नहीं है, उसके बाद भी कांग्रेस पार्टी के पास आखिरकार इतना पैसा आया कहां से? तो आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी ने 30 साल तक देश में राज किया और 30 साल तक जो घोटाले हुए उस पर कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी के बड़े हाथ रहे। 30 साल तक कांग्रेस पार्टी ने घोटालों के ऊपर घोटाले करके अपनी जेबें भर ली और इसका साफ उदाहरण आप देख सकते हैं राहुल गांधी। वो राहुल गांधी जो बहुत समय से सत्ता पर नहीं, एक विपक्षी पार्टी के रूप में और विपक्षी नेता के रूप में है, लेकिन आज भी उनके पास पैसों की कोई कमी नहीं। देश के अंदर कोई भी काम हो राहुल गांधी वहां पहुंचते हैं। देश के अंदर कैसी भी रैलियां निकाली हो राहुल गांधी जाते हैं। राहुल गांधी के पास अपना प्राइवेट जेट तक है, राहुल गांधी के पास अपना प्राइवेट हेलीकॉप्टर। तो आपको दर्शकों बता दें कि जब एक राजनेता कभी पॉलिटिक्स में आता है या एक आम आदमी जब पॉलिटिक्स से जुड़ता है, एक आदमी जब अधिकारी बनता है, एक आदमी जब थोड़ी सी पावर पाता है तो करोड़ों छाप लेता है।
ऐसा ही तमाम उदाहरण है, न सिर्फ देश के अधिकारी बल्कि देश के कई ऐसे लोग हैं जो आज भी पावर का दुरुपयोग कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि अगर एक आईएएस भी बन जाता है तो आज के समय में न्याय के लिए उसको रखा जाता है, लेकिन वो आईएएस आज के टाइम पे भी इतने घोटाले कर लेता है कि आप सोच नहीं सकते। एक आईएएस की सैलरी कम होती है, उसके बाद भी उनके पास लाखों करोड़ों की संपत्ति होती है और आपको बता दें कि बंगलों की तो गिनती ही नहीं। ऐसी ही बात आज भूपेश बघेल के बारे में करेंगे। वो भूपेश बघेल जो छत्तीसगढ़ के सीएम है, लेकिन आज उनके पास पैसों की कोई कमी नहीं, बेशुमार दौलत के मालिक है भूपेश बघेल। और वो इसलिए क्योंकि वो एक सीएम है, वो एक पॉलिटिक्स से जुड़े हुए हैं और पॉलिटिक्स में जितना पैसा है उतना हम और आप कभी सोच भी नहीं सकते और ना ही कमा सकते। आपको बता दें कि भूपेश बघेल का हाल ही में एक वीडियो वायरल हुआ और एक भूपेश बघेल पर एक चार्जशीट तैयार की गई, वो थी mahadev app के चलते घोटालों की। दर्शकों आपको बता दें कि 508 करोड़ के घोटालों पर भूपेश बघेल फंसे थे और कहा यह जा रहा था कि भूपेश बघेल इन चीज़ों से दूर है और खुद भूपेश बघेल ने इस बात की गवाही दी थी कि मैं इस पूरे मामले से दूर हूँ। लेकिन आप एक चीज़ सोचिए, वो राजनेता जिसकी महज 3,90,000 सैलरी जो कि सालाना आय होती है एक सीएम की, वो मिलती है। ऐसे में उनको अपने घर का खर्चा चलाना, अपने परिवार का नियोजन करना और कहीं ना कहीं जिस प्रकार से देश में आपत्तियां आती हैं उसमें वो फंडिंग भी करते हैं, उसके बावजूद उनके पास इतनी बेशुमार दौलत आती कहाँ से? वो यहाँ से कि वो घोटालों पर घोटाले करते हैं। 508 करोड़ के घोटालों पर लिप्त हुए, ना कर दिया। 1000 करोड़ के घोटालों पर राहुल गांधी का नाम आया, उन्होंने ना कर दिया। ऐसे ही तमाम बातें हैं जो कहीं ना कहीं लोगों को चिंतित करती हैं। दर्शकों आपको बता दें कि देश के अंदर पॉलिटिक्स में आना यानी कि सत्ता में आना और अपने आप में पावर जगा लेना कितनी बड़ी बात है। अगर आप एक विधायक बनते या आप एक गांव का उदाहरण ले लीजिए, अगर आप गांव के एक प्रधान बनते हैं तो अगले 5 साल बाद आपके पास इतना पैसा होगा कि आप अपना खुद का घर बना चुके होंगे, अपना जो है गाड़ी खरीद चुके होंगे, अपने घर में किसी की शादी होनी होगी, बहन बेटी की उसकी शादी भी अच्छे घर में कर लेंगे और उसके बाद भी आपके पास इतना पैसा बच जाएगा कि आप अगले चुनाव में पैसा खर्च कर सकते हैं। आपको बता दें कि आज के समय में देश के अंदर सबसे ज़्यादा जो पैसा व्यर्थ किया जाता है वो चुनाव के टाइम पे होता है। कभी चुनाव हुआ करते थे तो महज एक कैंडिडेट की ज़रूरत होती थी, 2-4 पेपर की ज़रूरत होती थी और देश में चुनाव हो जाते। लेकिन आज करोड़ों अरबों रुपए देकर चुनाव जीते जाते हैं। न सिर्फ चुनाव जीते जाते हैं बल्कि वोट खरीदे भी जाते हैं। आपको बता दें कि देश के अंदर 500-500 रुपए में और एक एक बोतल शराब में भी जो है वोट बिकते हैं। और ऐसे ही नेता जब राजनेता बनते हैं, यानी कि ऐसे ही लोग जो राजनीति पर आकर अपना औहदा चमकाते हैं, वही आने वाले समय में अपनी ही जनता को भुला देते हैं। इसमें दोषी जनता भी है जो ऐसे वोट को देती है। आपको बता दें कि देश के अंदर लगातार आप देखिए कि घोटालों के ऊपर घोटाले हो। देश के अंदर लगातार थोड़ी सी पावर पाने के पास देश आज में जो नेता है, देश के अंदर जो लोग हैं, वो कितना ज़्यादा आतंक मचा लेते हैं।
आप एक विधायक की बात समझिए कि जब एक विधायक नेता बनता है, यानी कि एमएलए बनता है एक आम आदमी, उसके बाद उसके पास इतनी बेशुमार दौलत आती कहाँ से, और इतनी ज़्यादा दौलत कि उनकी 3 पुश्तें बैठ कर खा लें। एक विधायक बनने पर, जहाँ पर महज उनकी जो है 60 से 70 हज़ार रुपए के करीब जो है उनकी सैलरी होती है, और ऐसे में वो इतनी ज़्यादा संपत्ति के मालिक हो जाते हैं। दर्शकों, आपको बता दें, देश के अंदर इस वक्त सबसे ज्यादा घोटालों पर कोई अगर पार्टी लिप्त हो रही है तो वो हो रही है कांग्रेस पार्टी। और कहा यह जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी ऐसा अभी नहीं बल्कि 30 साल से कर रही है, जब से सत्ता पर आई और तब से लगातार देश को धीरे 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 खाने का प्रयास कर रही है। राहुल गांधी की बात कर लें तो राहुल गांधी के पास भी आज इतनी संपत्ति है कि वो अब भारतीय जनता पार्टी या जो सत्ता में पार्टी है उसके चुनाव से ज्यादा खर्चा कर कर अपनी पार्टी को जिता सकते हैं। अगर हम आपको एक आंकड़ा बताएं तो भूपेश बघेल का, जब वो चुनाव लड़ रहे थे तो उनके पास जो संपत्ति थी वो करीब 2 करोड़ के आसपास बताई जा रही थी, तब वो सांसद थे। वहीं आज अगर हम बात करें तो भूपेश बघेल की जो 2023-13 की जो है उन्होंने फॉर्म में भरा था, उसके हिसाब से उनके पास करीब 27 करोड़ के आसपास की संपत्ति हुई। दर्शकों, आप सोचिए कि एक नेता की सैलरी जो सांसद होता है तब भी महज 50 से 70 हज़ार रुपए होती है, उसके बाद भी उनकी जो है सैलरी के बाद इतना पैसा कहाँ से? भूपेश बघेल की 27 करोड़ रुपए की संपत्ति बताई गई, भूपेश बघेल की पत्नी के पास लाखों रुपए की संपत्ति बताई गई। तो ये संपत्ति कहाँ की? हमारी और आपकी है, जो हम टैक्स भरते हैं उन्हीं में घोटाले होते हैं, उन्हीं में सारे नेता खाते हैं। तो पावर का आजकल इतना ज़्यादा दुरुपयोग हो रहा है। आपको बता दें दर्शकों कि अगर आप किसी संवैधानिक पद पर, अगर आप एक आधिकारिक पद पर हैं तो आज के समय में आपको कोई कुछ कहने वाला नहीं। आज एक चपरासी भी घूस खाता है। आज के समय में पावर का इतना ज़्यादा जो है दुरुपयोग हो रहा है कि हम और आप सोच नहीं सकते। एक व्यक्ति जब थोड़ा सा ओहदा पाता है, एक व्यक्ति जब जो है बात करें हम पावर में आता है तो कितना ज़्यादा आतंक मचा सकता है। आपको बता दें कि देश के अंदर अगर आप एक प्रधान भी बनते हैं तो आपके पास पैसा होता है, वो प्रधान पुलिस को अपने इशारों पर नचा सकता है। आपको बता दें कि अगर विधायक यानी कि एमएलए के पद पर आप जाते हैं तो आप अपने फ़ोन कॉल से पुलिस को चारों तरफ नचा सकते हैं। कितना भी बड़ा केस हो आप चुटकियों में उसको खारिज कर सकते हैं, कितना भी बड़ा मामला हो आप तुरंत उसको खारिज कर सकते हैं। तो ऐसे में दर्शकों लगातार सवाल ये उठते हैं कि आखिरकार देश में इतना ज़्यादा क्यों हो रहा है। तो इसका जो प्रथम जो है बात जाती है वो जाती है पॉलिटिक्स में आकर सत्ता का दुरुपयोग करना, पावर का दुरुपयोग करना, और वह लगातार देखने को मिल रहा है। एक विधायक जब इतना ज़्यादा दुरुपयोग कर सकता है तो आप सोचिए एक जो है सीएम, एक pm और देश के अंदर जो विपक्षी दल है, अलग अलग जो पद है उनमें बैठकर वो कितना ज़्यादा घोटाले कर सकते हैं। एक भूपेश बघेल जो अकेले सीएम पद पर बैठकर 508 करोड़ का घोटाला कर सकते हैं, वो क्यों कर पाए? क्योंकि वो सीएम, क्योंकि उन पर जो है जांचें नहीं होती और बड़े आसानी से वो ये सारे घोटाले कर पाते हैं। और आम आदमी अगर 10 रुपए की चोरी कर ले, आम आदमी 10 रुपए अगर किसी के ले ले तो वहां पर बवाल हो जाता है। पुलिस जरा सी चोरी पर उसको जेल के अंदर डाल देती है। और वहीं आज के टाइम पर लाखों करोड़ों के घोटाले हो जाएं तो भी राजनेता जेल नहीं जाते और बैठकर अपनी खाते हैं और लोगों को नोचना शुरू कर देते हैं। आप खुद देखिए कि देश के अंदर किस प्रकार के घोटाले हुए। इतने बड़े बड़े घोटालों पर होने के बाद भी इनको सजा नहीं मिलती, इनको जेल के अंदर नहीं डाला जाता, ये आज भी बाहर आराम से घूम रहे हैं। ये सिर्फ और सिर्फ नशा है सत्ता का, और यही सत्ता आने वाले समय में सबको डुबा देगी। लगातार देखा यह गया कि कोई भी नेता हो, सत्ता के नशे में ऐसा झूमता है कि कुछ भी कर सकता है। कांग्रेस पार्टी के तमाम ऐसे उदाहरण हैं जब कांग्रेस पार्टी ने अपनी मर्यादा का उल्लंघन किया और सत्ता पर बैठने का दुरुपयोग किया और अपने पावर का, यह समझ लीजिए कि सांसद होने का, विधायक होने का दुरुपयोग तक किया और आम जनों को इतने ज़्यादा नुकसान पहुंचाया कि सोचा नहीं जा सकता। दर्शकों, इस पूरे मुद्दे पर आप अपनी क्या राय रखते हैं? क्या देश के अंदर सचमुच अभी भी घोटाले हो रहे हैं? देश के अंदर जिस प्रकार से सत्ता का भूत लोगों पर सवार है और उसका जो दुरुपयोग हो रहा है उसको कैसे कम किया जा सकता है? आप अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए next9 news political byte.